तुरंत और सही उपचार नहीं मिले तो rabies की बीमारी बड़ा गंभीर रूप धारण कर सकती है। साधारण शब्दों में rabies को दिमाग की बीमारी कह सकते हैं, क्योंकि rabies हुआ रोगी या जानवर अपना दिमागी संतुलन खो देता है। काटने के बाद लक्षण दिखने की अवधि काटने की जगह पर निर्भर करती है। जितना दिमाग से दूर, उतना ही लक्षण दिखने में ज़्यादा समय लगता है। इस बच्चे को 11 दिन पहले कुत्ते ने काटा था। 11 दिन के बाद अब लक्षण दिखना शुरू हो गया है। rabies हुए मरीज़ को हवा से डर मतलब एरोफोबिया, पानी से डर मतलब हाइड्रोफोबिया और प्रकाश से भी डर लगता है। ऐसे मरीजों को अलग कमरे में रखकर उनकी काफ़ी ज़्यादा देखभाल करनी पड़ती है।